नमस्कार आप देख रहे हैं GBN24 News और मैं हूँ आपके साथ मपता विश्रा जिली की दुबॉलिया थाना चेतर के खजानची पुर्वा गाउं में 23 अगस्त मोटर साइकल के हारम बजाने को लेकर दो पक्षों में मारपीट हुई थी मारपीट के दोरान घायल 14 वर्षिये सनी की इलाज के दोरान मेडिकल कॉली लखनव में मौत हो गई दुबॉलिया पुलिस को सूचना दी गई तो पुलिस ने तहरीर लेकर चाल लोग की हिलाब मुकदमा दर्ज कर इतिश्री कर ली आरोपियों की कोई गिरफतारी भी नहीं की वहीं बीती राज 14 वर्षिये सनी की जब लखनव मेडिकल कॉले स्पताल में मौत की सूचना गाउवालों को मालूम हुई तो सोक की लहर पूरे गाउव में फैल गई अलखनव से मिर्तक की बाड़ी गाउं पहुंसते ही कोहराम मच गया नाराज परीजन सहीत ग्राम वासियों ने राष्टे राजमार्ग राम चान की छामनी में गौरक पुर्वर जाने वाला मार्ग को चाम कर दिया गया राष्टे राजमार्ग पर लाष को रख कर ग्रामीन प्रदशन करने लगे और पुलिस के खिलाप नारे बाजी करने लगे दुबॉलिया पुलिस के खिलाब चमकर प्रदर्शंग करना शुरू किया वही ग्रामिणों और परिवार का आरोप है कि पुलिस ने अभी तक इस मामले में कोई गरफतारी नहीं की है मक्वे पर पहुँचे छेतर अधिकारी कलवारी तथा दुबॉलिया पुलिस परिवार वालों को गरामिणों को समझाने बुझाने में लगे गरामिणों की मां की ततकाल थाना अध्धक्ष को हटाया जाए साथी घटना स्थल पर पुलिस अधिक्षक बस्ती भी पहुँचे किसी तरह पुलिस परिशाशंग के उच्च अधिकारी गरामिणों एवं परिजनों को समझाएं की हम कारवाही करेंगे तब जाकर जाम हटाया वही संबंद में पुलिस अधिक्षक बस्ती अशीर शिर्वास्तव ने बताया कि एक माह पूरू की घटना है लक्नवों में इलाज चल रहा था बीती रात लड़की की मृति हो गई दुबली अथाने में 308 धारा के तहत मुकदमा पंचिकरित किया गया था लेकिन इस धारा में गरफतारी नहीं है जिससे अरोपियों को गरफतार नहीं किया गया है चाल लोगों की खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया है साथी परिजनों को आश्वाशन दिया गया कि हम धा झाल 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 झाल